Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 30th of July 2023. तो गाइस आज है तारीख 30 जुलाई 2023। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम पाँच बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। दोस्तों इस लेक्चर के अंदर हम लोग Indian Express के साथ साथ बाकी सारे न्यूज़ आर्टिकल्स जैसे कि PIB, down to earth, live mint, इन सभी न्यूज़ आर्टिकल्स के डेटा को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में डिस्कस करते हैं। इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो आपने टेलीग्राम पर जाना है, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना है Deepak Yadav Education यूपीएससी, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो। अगेन वहाँ पे फिर से लिखना होगा Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पर थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। Now start करेंगे सेशन को। सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, वैसे तो आज संडे है तो संडे में तो कुछ नया डिस्कस करना होता नहीं है। इवन संडे को तो हमारा ये Indian Express वाला वीडियो आता ही नहीं है। तो आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम पूरे सप्ताह का रिविजन करेंगे। आज से कई महीने पहले मैं ये रिवीजन वाला वीडियो लाया करता था, बीच में बहुत सारी जो वीडियोज़ हैं वो मिस हुई, आपको पता होगा कंसिस्टेंसी ख़राब हो चुकी थी इस वाले वीडियो के अंदर में जो हमारा मॉर्निंग में फाइव ए एम पे आता है, तो हमने अपना वीकली रिवीजन भी छोड़ दिया। तो अब से हम लोग वीकली रिवीजन को भी रेगुलर बेसिस पर करेंगे। इससे क्या होगा, मेरा भी कंसिस्टेंसी मेंटेन रहेगा और आपका भी रहेगा। यही मेरे दिमाग में आया कि पूरे सप्ताह का रिवीजन कर लेंगे। तो मंडे से लेकर यानी कि 24 जुलाई से लेकर 29 जुलाई, मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी Current Affairs न्यूज़ में थे उन सब का रिवीजन, हालांकि उतना डिटेल में नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि हर रोज़ 50 मिनट का वीडियो बन रहा है तो ऐसे तो 10 घंटे का वीडियो बन जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर ओवरव्यू लेंगे क्योंकि रिवीजन का मतलब होता है ऊपर से बस खाली चीज़ों को रिवाइज़ कर लेना। देखते हैं हम अपना कितना ज़्यादा चीज़ों को याद रख पाए हैं। चलो स्टार्ट करते हैं फिर, जल्दी जल्दी मेरे साथ में रिवीजन करना स्टार्ट करो। ये वीडियो इंपॉर्टेंट है और हर सप्ताह में संडे में इस वीडियो को अपने शेड्यूल में ऐड कर लेना, क्योंकि यूपीएससी की प्रिपरेशन में रिवीजन सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन दिलवा सकता है। रोज़ नया नया हम लोग पढ़ते हैं, बहुत कुछ पढ़ लेते हैं, लेकिन वो इकट्ठा करके रख लेते हैं। जब तक आप रिवीजन नहीं करोगे तब तक एग्जामिनेशन के अंदर कोई फ़ायदा नहीं है, कोई चीज़ याद नहीं आएगी, भले ही आप रोज़ कितना ही कुछ नया पढ़ते चले जाओ। ठीक है, तो अब उसकी टेंशन भी हम लोग थोड़ा सा कम करने की कोशिश करेंगे।
सबसे पहले हमने 24 जुलाई को जो Current Affairs का डिस्कशन किया था उसमें इंपॉर्टेंट डे की बात की थी। तो 24 जुलाई को हर साल इनकम टैक्स डे को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अब ये जो इनकम टैक्स को सेलिब्रेट किया जा रहा है इसके पीछे का रीज़न क्या है? क्योंकि ये वही तारीख है, यानी कि 24 जुलाई को 1860 में, 1860 में ये जो इनकम टैक्स है इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, लाया गया था। इनकम टैक्स को लाने का मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो सरकार का रेवेन्यू है वो थोड़ा सा जनरेट हो सके, सरकार की कमाई हो सके, क्योंकि ऑब्वियसली बात है सरकार का जो मेन रेवेन्यू जनरेशन है, सरकार की जो इनकम है वो मेन इनकम कहाँ से आ रही है? वो मेन इनकम टैक्स के माध्यम से आती है। प्लस ये दिन इसलिए भी मनाया जाता है या ऑब्जर्व किया जाता है ताकि हर एक व्यक्ति को यहाँ पर इसके बारे में जो अवेयरनेस है वो यहाँ पर हम लोग फैला सकें, जागरूकता फैला सकें और उनको इस इनकम का, इस इनकम टैक्स का इंपॉर्टेंस बता सकें, जिससे कि यहाँ पे गवर्नमेंट के पास में ये सारा का सारा रेवेन्यू जनरेट होता है। फिर हमने डिस्कस किया था प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम 2.0 के बारे में। बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनते हुए चलना, बस मैं रिविजन करवाऊंगा, आपको एक ओवरव्यू देने वाला हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हम इसका डिटेल डिस्कशन पूरे सप्ताह कर चुके हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर क्या होता है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम 2.0 को लेकर कुछ गाइडलाइंस यहाँ पे जारी की गई हैं। और इन गाइडलाइंस के अंदर में देखो, पहली चीज़ ये प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या होती है सबको पता है। सरकार ये स्कीम इसलिए लाती है ताकि वो किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का जो प्रोडक्शन है, उसका जो उत्पादन है उसको बढ़ा सके, उसकी मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ा सके। तो अभी PLI 2.0 स्कीम किस चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर फोकस कर रहा है? तो ये फोकस कर रहा है laptops, tablets, all in one PCs, servers, इन चीज़ों के ऊपर में। तो इनके प्रोडक्शन के लिए PLI 2.0 स्कीम को यहाँ पे लेकर आया गया। इसमें यहाँ पे जो कंपनीज होंगी उसमें ग्लोबल कंपनीज, डोमेस्टिक कंपनीज और हाइब्रिड कंपनीज तीनों प्रकार की होंगी। यानी कि इंटरनेशनल लेवल की जो कंपनी है उनको भी इसमें कवर किया जाएगा, उनको भी प्रोडक्शन करने पर जो इंसेंटिव्स है वो दिए जाएंगे, डोमेस्टिक कंपनीज को भी इंसेंटिव दिए जाएंगे। प्लस यहाँ पे जो हाइब्रिड कंपनी है, हाइब्रिड कंपनी मतलब जिसमें ग्लोबल और डोमेस्टिक दोनों ही फीचर्स अवेलेबल हैं, यानी दोनों का मिक्सचर है, तो उस कंपनी को भी यहाँ पर PLI के माध्यम से जब प्रोडक्शन के बेसिस पर जो इंसेंटिव दिया जाता है तो इन कंपनीज़ को भी दिया जाएगा। अब उसके बाद में जो ये PLI 2.0 स्कीम है ये कहीं ना कहीं छः साल तक आप कह सकते हो इंसेंटिव्स प्रोवाइड करवाने का काम करेगी, यानी कि प्रोडक्शन बेसिकली बढ़ाने का काम किया जाएगा और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो ओवरऑल इकॉनमी के अंदर काफ़ी सारी ग्रोथ हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। फिर बात करते हैं इंसेंटिव्स की, तो कितना कितना इंसेंटिव देने देने वाले हैं। तो ग्लोबल कंपनीज़ के लिए लगभग 45 बिलियन डॉलर का इंसेंटिव रखा गया है और जो हाइब्रिड कंपनीज है जिसमें ग्लोबल और डोमेस्टिक दोनों फीचर्स हैं उनके लिए 22.50 बिलियन डॉलर्स रखा गया है और जो केवल डोमेस्टिक कंपनीज़ हैं, हमारे देश की कंपनीज़ हैं, उनके लिए 5 बिलियन डॉलर्स रखा गया है। तो इस प्रकार से इंसेंटिव पे आउट होने वाला है। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था नमदा आर्ट के बारे में, तो एक इंपॉर्टेंट आर्ट है जो कि कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि ये जो नमदा क्राफ्ट है ना, इस प्रकार की जो कला दिखाई जाती है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जो ऊन ऊन है उसका इस्तेमाल किया जाता है, उससे कढ़ाई बुनाई की जाती है। तो ये जो नमदा क्राफ्ट है कश्मीर का, इसको वापस से रिवाइव किया गया है, वापस से यहाँ पर इसको एक कह सकते हो ज़िंदगी देने के ऊपर मेन फोकस किया गया है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस क्राफ्ट को हम लोग भूलते हुए चले जा रहे थे। तो अभी रिसेंटली न्यूज़ में ये इसलिए था। अब हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे नमदा आर्ट के बारे में, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। नमदा आर्ट की जो शुरुआत है वो सोलहवीं सेंचुरी के अंदर में हुई थी, जब मुग़ल एम्परर अकबर क्या करना चाहता था, अपने घोड़े को ठंड से प्रोटेक्ट करना चाहता था, बचाना चाहता था। तो यहाँ पर इस प्रकार की उसने अपने घोड़े को ठंड से बचाने के लिए जो कवरिंग है वो यहाँ पर आप कह सकते हो लेकर आया। और इस पूरे नमदा आर्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था एक सूफ़ी सेंट है जिनका नाम है शाह ए हमदान। तो इन्होंने यहाँ पर इस पूरे के पूरे क्राफ्ट को जो है इंट्रोड्यूस किया। और ये जो कश्मीरी क्राफ्ट है ना, इसके अपने आप में एक इंपॉर्टेंट फीचर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ऊन का यूज़ हो रहा है थोड़ा स्पेशल तरीके से हो रहा है। यहाँ पर नॉर्मल बुनाई नहीं हो रही है। यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से फेल्टेड आर्ट देखने को मिलेगा। यानी एक तो नॉर्मल तरीका ये हो गया, अब इसी को यहाँ पे प्रेस किया जाता है अलग तरीके से, तो ये जो है इस प्रकार की फॉर्म ले लेता है। तो नमदा आर्ट में इस प्रकार का आपको यहाँ पर ये कपड़ा देखने को मिलेगा। इसी से यहाँ पर जो कोट वगैरह हैं वो भी बन जाते हैं। तो इस प्रकार के कोट्स वगैरह आपने जनरली देखे भी होंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि क्या किया जाता है, एक नई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। नई टेक्नोलॉजी क्या है, बेसिकली इसमें ज़्यादा कोई टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं है, बस खाली जो ऊन है ना इसको और ज़्यादा फ्लैटन कर दिया गया है। जैसा आप देख पा रहे होंगे ये नॉर्मल है, इसको और ज़्यादा दबाकर फ्लैटन कर दिया गया। दबाया किस चीज़ से है, तो इस प्रकार की जो यहाँ पे बास्केट्स वगैरह होती हैं इनका यूज़ किया गया। थोड़ा पानी छिड़कने के बाद में, इसका यूज़ करने के बाद में, इस प्रकार से यहाँ पर प्रेस करने के बाद में ये जो शेप है वो ऐसी वाली शेप को ले लेता है। और जो ये नमदा आर्ट है ये कहीं ना कहीं इंडिया के साथ साथ कुछ और देशों के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। फॉर एग्जांपल ईरान, अफगानिस्तान के अंदर में भी आपको ये आर्ट देखने को मिल जाती है। फिर हमने अगले आर्टिकल में मीज़ल्स के बारे में बात की थी। तो हाल ही में यहाँ पर जो यूके के हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी है इन्होंने वार्न किया था कि लंदन के अंदर में जो ये मीज़ल्स आउटब्रेक है इसका रिस्क काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। मीज़ल्स क्या है, बेसिकली एक हाईली कॉन्टेगियस बीमारी है जो कि कहीं ना कहीं हवा से फैल सकती है। खासकर ये बच्चों को बुरी तरह से इम्पैक्ट करती है। ये जो वायरस है ना, ये वायरस सीधा हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को पूरी तरह से डैमेज करता हुआ नज़र आता है। मीज़ल्स के अंदर में आप यहाँ पर देख पाओगे इस प्रकार से मुंह के ऊपर और साथ ही साथ में पूरे बॉडी के ऊपर में रेड कलर के जो रैशेस हैं वो यहाँ पर होने लगते हैं। मीज़ल्स का जो सबसे पहला सिम्टम है वो यही है कि यहाँ पर एक बच्चे को जो बुखार है वो काफ़ी तेज़ी से आ जाता है, उसके बाद नाक बहने लगेगी या फिर ठंड लग जाएगी उसको, उसकी आंखें लाल होने लगेंगी, आंखों से पानी गिरने लगेगा। इस प्रकार के जो यहाँ पर जो सिम्टम्स है वो ये नज़र आते हैं। फिर कुछ दिनों बाद जो रैशेस है शरीर के ऊपर वो दिखने लगेंगे, फेस के ऊपर रैशेस होने लग जाएंगे, पूरे बॉडी के ऊपर हो जाएंगे रैशेस, ऐसा भी हम लोग देखते हैं।
अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे मीज़ल्स की वजह से सबसे ज़्यादा परेशानी किसको होती है? जो खासकर नॉन इम्यून पर्सन है, यानी कि उनको वैक्सीनेशन नहीं दिया गया है, उनकी इम्यूनिटी आज के समय पर इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो अनवैक्सीनेटेड यंग चिल्ड्रन या फिर प्रेग्नेंट पर्सनस आज के समय में मीज़ल्स को लेकर सबसे ज़्यादा रिस्क पर रहते हैं। ट्रीटमेंट के लिए अगर हम बात करें तो कोई भी ऐसा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट आपको देखने को मिलता नहीं है। फिर हमने नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कस किया था कोल गैसिफिकेशन के बारे में। तो मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने अभी एक टारगेट सेट किया है कि 2030 तक हम लोग 100 मिलियन टन्स के आसपास कोल गैसिफिकेशन का टारगेट जो है वो पूरा करेंगे। तो कोल गैसिफिकेशन के लिए यहाँ पे कई सारी कंपनीज जो हैं उनको लिया जा रहा है ताकि इसको प्रमोट किया जा सके। कोल गैसिफिकेशन नाम से पता चल रहा है, कोयले से हम बेसिकली एक गैस को प्रोड्यूस करेंगे। वो जो गैस होगी वो होगी सिन गैस। अब सिन गैस कोई अकेली गैस नहीं है, सिन गैस काफ़ी सारी चीज़ों का मिक्सचर है। फॉर एग्जाम्पल सिन गैस के अंदर में कार्बन मोनोक्साइड होता है, हाइड्रोजन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है और मीथेन होता है। ध्यान रखना, डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। तो carbon dioxide, hydrogen, carbon monoxide, methane से मिलकर और वाटर वेपर से मिलकर ये सिन गैस बनता है। और सिन गैस को बनाने के लिए यहाँ पर आप कह सकते हो कोयले का सबसे इंपॉर्टेंट यूज़ होता है। कोयले को हम लोग ऑक्सीजन के साथ में और प्लस यहाँ पर कह सकते हो एक हाई प्रेशर के अंदर में हीट करते हैं, ठीक है। उसको हीट करने के बाद में क्या होगा, इस पूरे रिएक्शन के अंदर में जो ऑक्सीजन है और जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं ये आपस में ऑक्सीडाइज होके क्या करेंगे, एक सिन गैस को प्रोड्यूस करेंगे। और वो जो गैस होगी उस गैस में ये सारी चीज़ें पाई जाएंगी जैसे मैंने आपको बताया है। अब इसका कई तरीके से यूज़ हो सकता है। इससे यहाँ पे डायरेक्टली कोयले को हम जला नहीं रहे हैं तो जो पोल्यूशन है वो थोड़ा सा कंट्रोल हो जाएगा, यहाँ पे पोल्यूशन थोड़ा सा कम हो जाएगा, ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज आपको नजर आएगा। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल हमने विंडफॉल टैक्स के बारे में पढ़ा था, याद आ रहा होगा। तो भारतीय सरकार ने यहाँ पर हाल ही में जो हमारी domestic petroleum crude oil companies हैं, ठीक है, कच्चा तेल देखो इंडिया में भी प्रोड्यूस होता है, बाहर से तो हम खरीदते हैं लेकिन कुछ कच्चा तेल भारत में भी प्रोड्यूस होता है, तो उन कंपनीज़ के ऊपर में विंडफॉल टैक्स सरकार ने वापस से लागू कर दिया था, इस वजह से ये न्यूज़ में है। दोस्तों विंडफॉल टैक्स क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनना। जब भी कोई कंपनी एक एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाती है, यानी एक तो फ़ायदा उसको होता है, ठीक है, उसका एवरेज प्रॉफिट है, लेकिन उससे बिना कोई एफर्ट लगाए, बिना कोई एक्स्ट्रा काम किए, उसको प्रॉफिट ज़्यादा जनरेट हो रहा है, तब जाके यहाँ पर क्या होता है, उस एक्स्ट्रा प्रॉफिट के ऊपर सरकार टैक्स काटती है, जिसको हम लोग विंडफॉल टैक्स बोलते हैं। अब आप कहोगे ऐसा कैसे? फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं पेट्रोलियम क्रूड ऑयल कंपनीज़ की, तो भारत में जो कच्चे तेल का उत्पादन करने वाली कंपनियां हैं ये नॉर्मल तरीके से अपना जितना रेट में तेल बेच रही थी बेच रही थी, लेकिन अचानक से सडनली क्या हुआ, इंटरनेशनल लेवल में एक इशू क्रिएट हो गया, रशिया यूक्रेन का जो विवाद है वो स्टार्ट हो गया, जिसकी वजह से इंटरनेशनल लेवल पर कच्चे तेल के दाम अचानक से बढ़ गए। ठीक है, तो अब इन कंपनी ने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया है, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगे दाम में इनका जो तेल है वो आज के समय पर बिक रहा है।
जिस वजह से यहाँ पर इनका जो प्रॉफिट है वो एवरेज प्रॉफिट से कई गुना ज़्यादा पहुँच चुका है। तो वो जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है दोस्तों उसी के ऊपर सरकार टैक्स काटती है, जिसको हम लोग विंडफॉल टैक्स बोलते हैं। विंडफॉल टैक्स के पीछे का लॉजिक यही है कि देखो ये अनएक्सपेक्टेड तरीके से गेन हुआ है, इसका कोई यहाँ पर लेना देना नहीं है, कोई एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं है इसके पीछे। दैट is why यहाँ पर इसका अच्छे से रीडिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, प्लस सरकार के लिए एक रेवेन्यू जनरेशन हो जाता है, प्लस इस पैसे से हम लोग सोसाइटी के लिए अच्छी स्कीम्स को चला सकते हैं। फिर अगले आर्टिकल में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में बात की गई थी। तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, जो टाइगर रिजर्व है उनकी लोकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं दोस्तों। और वाल्मीकि टाइगर रिजर्व आज के समय पर बिहार में आपको देखने को मिलेगा। बिहार बेसिकली यहाँ पर ये स्टेट है, बिहार के जो राजधानी है वो है पटना। बिहार से जो बाउंड्री शेयर करने वाले स्टेट हैं वो है उत्तर प्रदेश, झारखंड और साथ ही साथ में वेस्ट बंगाल, ठीक है। और नेपाल एक इंटरनेशनल कंट्री है जो कि यहाँ पर नेपाल के साथ में एक इंटरनेशनल बाउंड्री को बनाता है। समझ गए, आगे आते हैं। तो डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा लोकेशन को लेकर। बाउंड्रीज़ के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। बाकी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व से कई सारी नदियां बहती हैं, जैसे गंडक, पंदई, मनोर, हरहा, मसन, बापसा, इस प्रकार की नदियां यहाँ से बहती हुई नजर आती हैं। अगला आर्टिकल इंपॉर्टेंट था, यहाँ पे एक पर्टिकुलर ग्रुप के बारे में बात की गई है जिसको हम लोग जानते हैं CPTPP करके। CPTPP की फुल फॉर्म है comprehensive and progressive agreement for trans Pacific partnership. हाल ही में इसलिए ये न्यूज़ में था क्योंकि यूनाइटेड किंगडम ने अग्री कर लिया है कि वो पहला ऐसा यूरोपियन देश बनेगा जो कि इस ग्रुप को ज्वाइन करेगा। तो ये ग्रुप क्या है, आओ दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं। ये जो comprehensive and progressive agreement for trans Pacific partnership है, इस ग्रुप के अंदर में आज के समय में टोटल ग्यारह कंट्रीज़ हैं। वो ग्यारह कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, तो वो ग्यारह कंट्रीज़ में आ जाता है Australia, Brunei, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore और वियतनाम। तो ये टोटल ग्यारह नेशंस आते हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पर इन ग्यारह नेशंस में ना ये जो अग्रीमेंट है ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का काम करता है। फ्री ट्रेड अग्रीमेंट मतलब आपस में इन देशों के बीच में जो व्यापार है उसको बढ़ावा देता है, कस्टम ड्यूटीज़ या एक्स्ट्रा चार्जेस को कम करके। इस CPTPP agreement को साइन किया गया था मार्च 2018 के अंदर में। इससे पहले एक और अग्रीमेंट हुआ करता था और उसमें से यूएस विड्रॉ किया, उसके बाद जाके ये CPTPP बनता है। जितने भी ग्यारह देश आपको इस CPTPP agreement में देखने को मिलते हैं वो ग्यारह के ग्यारह देश APEC के भी मेंबर्स हैं। APEC का मतलब होता है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन। तो एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन के अंदर टोटल 21 कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगी। इस बॉडी बॉडी को बनाया गया था 1989 में। इन 21 कंट्रीज़ का नाम यहाँ पे मैं ही मैं भी रेडी करूँगा, तो आप इसको यहाँ पर एक बार देख सकते हो, ठीक है। बाकी जो ये एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन है, इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, सिंगापुर में इसका मेन हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। लेकिन अगेन जो भी यहाँ पर ये APEC जो बॉडी बनाई गई है, इसका भी मेन मकसद यही है कि आपस में जितने भी ये 21 देश हैं इनके बीच में जो व्यापार है, इकोनॉमिक कॉपरेशन है, उसको पूरी तरह से प्रमोट करना, बढ़ावा देना।
अगले आर्टिकल में हमने उमियम डैम के बारे में बात की थी। रिसेंटली ये डैम न्यूज़ में था। तो उमियम डैम को हम लोग बरापनी डैम के नाम से भी जानते हैं। ये जो हमारा मेघालय स्टेट है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया के अंदर में, वहाँ पर स्थित है। तो मेघालय कहाँ पर है? देखो ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया हुआ, ये बेसिकली यहाँ पर मेघालय आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहीं पर उमियम डैम आपको देखने को मिल जाता है। ये उमियम डैम सिचुएटेड है उमियम नदी के ऊपर में, इस वजह से इस नदी को लेकर ही नाम इसका उमियम डैम पड़ चुका है। उमियम डैम का मेन मकसद है बिजली का जनरेशन करना, साथ ही साथ में यहाँ पर पीने योग्य जो पानी है वो यहाँ पर सप्लाई करना काफ़ी सारे इसके आसपास के एरियाज़ में। जो डैम का कंस्ट्रक्शन है ये सब पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, कब शुरू हुआ कब ख़त्म हुआ ये कहीं पर भी आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। एग्जैक्ट लोकेशन पूछी जाएगी क्योंकि एक बार डैम को लेकर सवाल बन चुका है जो कि उत्तराखंड में था, मुझे याद आ रहा है 2011 में वो प्रश्न पूछा गया था। तो उमियम डैम की लोकेशन लोकेशन ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद हम्पी को लेकर कुछ की फैक्ट्स न्यूज़ में थे, क्योंकि थर्ड शेरपा की जो मीटिंग हुई थी जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसीशिप के अंदर में वो हम्पी में हुई थी, इस वजह से हम्पी को लेकर मैंने काफ़ी सारा डिटेलिंग्स आपके साथ में प्रोवाइड करवाई थी। तो हम्पी आज के समय पर कर्नाटका के अंदर है, आपने ध्यान में रखना है। तुंगभद्रा नदी के किनारे आपको हम्पी स्थित देखने को मिलेगा। आप कर्नाटका का लोकेशन इंडिया का मैप लाया नहीं हूँ, बट सदर्न इंडिया में आपको कर्नाटका देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो हम्पी बेसिकली एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, है ना, जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का एक टैग मिला हुआ है, क्योंकि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टेम्पल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे जो हम्पी है इसका ऐतिहासिक इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। ये जो पूरा हम्पी है ना, एक समय पर यह विजयनगर एम्पायर का कैपिटल हुआ करता था। विजयनगर एम्पायर जो कि कहीं ना कहीं हिंदू एम्पायर्स जो साउथ इंडिया में बने हैं उनमें से एक ग्रेटेस्ट एम्पायर था। फोर्टीन से लेकर सिक्सटीन सेंचुरी में विजयनगर एम्पायर बना रहा। तुंगभद्रा नदी यहाँ पर हम्पी से गुजरती है, वहीं किनारे हम्पी स्टेब्लिश्ड है। प्लस यहाँ पे कई सारे grand temples, palaces, market places और बाकी सारे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट टेम्पल जो हम्पी में है वो है वितला टेम्पल कॉम्प्लेक्स, और उसकी खास बात है यहाँ पर ये रथ। दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे स्टोन से बना हुआ ये रथ उस ज़माने का कितना खूबसूरत सा यहाँ पर ये रथ लग रहा है, ठीक है। ये यहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। आर्किटेक्चर की बात करेंगे तो ज़्यादातर जो टेम्पल्स उस समय पर बने हुए हैं, ठीक है, वो द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में बने हुए हैं। द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर जो कि कहीं ना कहीं साउथ इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर्स में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है टेम्पल कॉम्प्लेक्स को लेकर बता दिया है, एक फेमस सा शैरियट यानी कि वो जो फेमस सा रथ है वो आपको देखने को मिलेगा। जो ये श्री विजय वितला टेम्पल है ये डेडिकेट किया गया लॉर्ड वितला जी को, जो कि लॉर्ड वितल लॉर्ड विष्णु जी के एक अवतार हैं। समझ गए, आगे आते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट डे के आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था 25 जुलाई का सबसे पहला इंपॉर्टेंट डे। तो 25 जुलाई को हर साल वर्ल्ड एम्ब्रियोलॉजिस्ट डे सेलिब्रेट किया जाता है। एम्ब्रियोलॉजिस्ट कौन होते हैं? एम्ब्रियोलॉजिस्ट वो मेडिकल प्रोफेशनल्स होते हैं जो कि स्पर्म, एग्स और एम्ब्रियोज की पढ़ाई करते हैं, स्टडी करते हैं।
देखो ये वो लोग हैं जो कि कहीं ना कहीं एक नई लाइफ को क्रिएट करते हैं, बेबीज़ को बनाते हैं। बेबीज़ को बनाते हैं इसका मतलब क्या है, क्योंकि यहाँ पे आईवीएफ ट्रीटमेंट का यूज़ किया जाता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन ट्रीटमेंट। अब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन ट्रीटमेंट दोस्तों आपको पता होगा ये एक टेस्ट ट्यूब टेक्निक है, एक टेस्ट ट्यूब से यहाँ पर बेबी को बनाया जाता है। होता क्या है एग्जैक्टली यहाँ पर एक एग लिया जाता है, जो फीमेल है उनका एग लिया जाएगा, मेल का स्पर्म लिया जाएगा, दोनों को यहाँ पे कंबाइन किया जाएगा और एग जैसे ही यहाँ पर फर्टिलाइज हो जाएगा तो फिर उस एग को वापस से महिला के अंदर में इंसर्ट कर दिया जाएगा उसी पोजीशन पर फर्टिलाइज होने के बाद में। इससे क्या होगा, यहाँ पर अब बेबी बनना स्टार्ट हो जाएगा। जो पहला बच्चा था आईवीएफ टेक्नोलॉजी से पैदा हुआ हुआ उसका नाम है लुइस जॉय ब्रॉन, ठीक है। ये पहला बेबी है जो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन से पैदा हुआ। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था नोमेडिक एलिफेंट के बारे में। तो नोमेडिक एलिफेंट बेसिकली एक बायलेटरल जॉइंट मिलिट्री अभ्यास है, ठीक है। तो ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में था और अभी भी यहाँ पर, अब जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, अभी भी अभ्यास चल रहा है। ये अभ्यास इंडिया और मंगोलिया के बीच में होता है और अब की बार मंगोलिया की जो कैपिटल है उलन बतर, वहाँ पर यह अभ्यास चल रहा है, ठीक है। ये यहाँ पे आपने ध्यान में रखना है, डायरेक्टली आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा कि कौन से देश के साथ में ये नोमेडिक अभ्यास होता है, तो वो है मंगोलिया। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हुलू गिबों के बारे में बात की जा रही है। ये जो आपको बंदर की एक प्रजाति, बंदर से लिंक होता हुआ प्रजाति दिख रही है ना, ये एप की प्रजाति होती है। एप थोड़े से इंटेलिजेंट होते हैं, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, थोड़ा ह्यूमन के साथ में इनका कनेक्शन ज़्यादा बेटर बैठता हुआ नजर आता है। तो हुलो गिबो रिसेंटली न्यूज़ में है। तो हुलो गिबो बेसिकली यहाँ पर ओनली एप है, यानी एकलौता एप है जो कि बंदर की इस प्रकार की प्रजाति जो कि इंडिया में पाई जाती है। हुलो गिबो इंडिया के साथ साथ Bangladesh, north east India, Myanmar और साउथ वेस्ट चाइना में भी देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना है कि हुलो गिबो जब हम लोग बात करते हैं तो उनको दो कैटेगरी में बांटा जाता है। एक होता है वेस्टर्न हुलो गिबो और दूसरे होते हैं ईस्टर्न हुलो गिबो। दोनों के बीच में डिफरेंस है, वो डिफरेंस ध्यान रखना। जो वेस्टर्न हुलो गिबो हैं ये खासकर यहाँ पे इंडिया में नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन हो गया है ना, ब्रह्मपुत्रा रिवर, दिबांग रिवर, यानी कि असम की बात हम लोग कर रहे हैं, और इंडिया में नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में पाया जाता है वेस्ट वेस्टर्न हुलो गिबो। और इंडिया के इंडिया के अलावा यहाँ पे बांग्लादेश और नॉर्थ वेस्ट म्यांमार के अंदर भी वेस्टर्न हुलो गिबो पाया जाता है। वेस्टर्न हुलो गिबो को आईयूसीएन के अंदर में इंडेंजर्ड लिस्ट में कवर किया गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। फिर दूसरा आता है ईस्टर्न हुलो गिबो। ईस्टर्न हुलो गिबो को आईयूसीएन के अंदर में जब आप स्टेटस देखते हो तो उसको वल्नरेबल सेक्शन के अंदर में कवर किया गया है। ईस्टर्न हुलो गिबो भी अरुणाचल प्रदेश में, असम में देखने को मिलेगा और उसके अलावा चाइना और म्यांमार में पाया जाता है। फिर नेक्स्ट आर्टिकल में हमने रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व के बारे में बात की थी। तो रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व रिसेंटली न्यूज़ में था। तो सबसे पहली चीज़ मैंने हमेशा बोला है, कोई भी टाइगर रिजर्व है, नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसकी लोकेशन रट लेना। ये रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? यह है राजस्थान के अंदर, ठीक है, राजस्थान में है। यहाँ से एक नदी मेज नदी, मेज नदी गुजरती है। मेज नदी जो कि बेसिकली एक ट्रिब्यूटरी है, यानी कि सहायक नदी है चंबल नदी की, वो इस टाइगर रिजर्व से बहती हुई गुजरती है। राजस्थान कहाँ पर है ये आपको देखने को मिलेगा। पाकिस्तान के साथ में एक बड़ी बाउंड्री राजस्थान शेयर करता है। उसके अलावा पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात के साथ में भी बाउंड्रीज को शेयर करता है।
अब यहीं पर यानी कि रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व में एक सबसे इंपॉर्टेंट पेड़ पाया जाता है, यानी सब जगह ये पेड़ देखने को मिलेगा, जिसका नाम है धोक। इसका साइंटिफिक नेम है एनोगेसिस पेंडुला। नेक्स्ट क्वेश्चन में, सॉरी नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था पीएम मित्र स्कीम के बारे में। तो पीएम मित्र स्कीम, पहली चीज़ इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखना, प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel, जो हमारा कपड़ा सेक्टर है उसके लिए यहाँ पर बातचीत की जा रही है। पीएम मित्र स्कीम के अंदर में यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। वैसे क्या होता है नॉर्मली यहाँ पे अगर आपने एक कपड़े को तैयार करना है तो उसकी एक जगह कढ़ाई होगी, एक जगह बुनाई होगी, एक जगह उस पर कलर होगा, फिर प्रिंट होगा, सब अलग अलग लोकेशंस होती हैं। लेकिन पीएम मित्र स्कीम के अंदर में टारगेट है कि हम बड़े बड़े मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाएंगे और इसी वजह से अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री ने आप कह सकते हो कि प्रशंसा की है, जो अभी रिसेंटली दो मेगा ऐसे टेक्सटाइल पार्क का जो फाउंडेशन स्टोन रखा गया है उस दौरान यहाँ पे प्रशंसा की गई। ये जो यहाँ पर दो मेगा टेक्सटाइल जो पार्क का फाउंडेशन रखा गया है वो महाराष्ट्र और गुजरात में रखा गया है। अच्छा, तो होगा क्या, जैसा मैंने बोला कि आजकल क्या होता है, कपड़े को तैयार करने के लिए एक जगह कढ़ाई, एक जगह बुनाई, फिर तीसरी जगह ले जाओगे पेंट करवाने, फिर उसके बाद यहाँ पे कलरिंग करवाने, तो ऐसे अलग अलग जगह पर वो कपड़े को घुमाना पड़ता है। लेकिन पीएम मित्र स्कीम के अंदर में टारगेट है हम इस प्रकार के मेगा टेक्सटाइल पार्क को ओपन करेंगे जहां पर सारा का सारा काम इकट्ठा होगा, सारा का सारा काम एक साथ यहाँ पर हो जाएगा, इसमें कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। और इसके लिए यहाँ पर जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स है वो फाइनेंशियली सपोर्ट करने वाली है और काफ़ी सारा पैसा प्रोवाइड करवाया जाएगा। 500 करोड़ पर park to the park S P V को यहाँ पे प्रोवाइड करवाने वाले हैं। देखो मतलब क्या, मैं आपको समझाता हूँ। एक स्पेशल पर्पज़ व्हीकल बनेगा। स्पेशल पर्पज़ व्हीकल का मतलब है एक अलग से बॉडी बनाई जाएगी। वो जो बॉडी है वो हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार ओन करेंगी। इस बॉडी का काम क्या होगा, इस बॉडी का काम होगा कि वो इस पीएम मित्र स्कीम को अच्छे से लागू कर सके। समझ गए? तो इसी के माध्यम से बहुत सारा पैसा खर्चने वाले हैं। प्लस मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंदर में ये सारा काम किया जाएगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्लान किया है कि इस प्रकार के जो पार्क हैं वो हम तमिलनाडु, उसके साथ साथ तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और साथ ही साथ में महाराष्ट्र में बनाने वाले हैं। अगले आर्टिकल में डिस्कस किया गया था फिब्रोमियाल्गिया के बारे में। तो फिब्रोमियाल्गिया क्या है, इसमें ये एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पर पूरे शरीर में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, साथ ही साथ में जो हमारा शरीर है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा थकान भी होती है। अब इसके पीछे का कारण क्या है, जो स्टडीज़ हैं वो अभी तक जारी हैं, मैंने जैसा बताया था, लेकिन रिसेंटली ये न्यूज़ में था। रिसर्चर्स मानते हैं कि देखो यहाँ पर जो दर्द होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल वाला होता है, एक इंसान के बर्दाश्त से बाहर बाहर होता है। तो इस पूरे कंडीशन में फिब्रोमियाल्गिया के अंदर में लक्षण क्या होते हैं, मसल के अंदर पेन होना, थकान होना, फेस में दर्द होना, सर में दर्द होना, माइग्रेन वाला दर्द होना, ब्लैडर कंट्रोल इश्यूज होना, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होना, डायरिया जैसी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये बीमारी किसको अफेक्ट कर सकती है। तो कोई भी व्यक्ति किसी भी पर्टिकुलर एज का हो, चाहे वो बच्चा ही क्यों ना हो, महिलाओं में खासकर ज़्यादातर ये बीमारी देखने को मिलती है as compare to the man. Treatment की बात करेंगे तो काफ़ी सारी जो मेडिसिन है, वैरायटी ऑफ मेडिकेशंस जो हैं वो यूज़ की जा सकती हैं इसके लक्षण को कंट्रोल करने के लिए। वैसे अदरवाइज़ कोई प्रॉपर सटीक ट्रीटमेंट आपको देखने को मिलता नहीं है।
नेक्स्ट आर्टिकल में हमने बात की थी पायलट वेल्स के बारे में। रिसेंटली 78 जो पायलट वेल्स हैं वो यहाँ पर उनको मार दिया गया फरो आइलैंड पर रिसेंटली, जिस वजह से ये न्यूज़ में है। तो अभी यहाँ पर इनका जो नाम है ना पायलट वेल्स, ये कहीं ना कहीं डॉल्फिन फैमिली से बिलोंग करती हैं। नाम है वेल, बिलोंग करते हैं डॉल्फिन फैमिली से, इस वजह से यहाँ पर कंफ्यूजिंग सा जो स्टेटमेंट है वो बन सकता है क्वेश्चन के फॉर्म में, ठीक है। तो पायलट वेल जो है ये डॉल्फिन फैमिली जिसका नाम है डेल्फिनिडे, इस फैमिली से बिलोंग करती है। पायलट वेल की दो प्रजातियां देखने को मिलती हैं, एक शॉर्ट फिन वाला पायलट वेल होता है और एक लॉन्ग फिन वाला पायलट वेल होता है। अब दोस्तों फिन क्या होता है तो आप लोग इस प्रकार से देख पाओगे मछली के साइड में यहाँ पर इस प्रकार से आपको ये जो फिन है वो देखने को मिलता है, ठीक है। जब फिन छोटा होगा तो वो शॉर्ट फिन वाला पायलट वेल है और फिन बड़ा होगा तो वो लॉन्ग फिन वाला पायलट वेल है, ठीक है। शॉर्ट फिन वाला गर्म पानी में रहना पसंद करता है, लॉन्ग फिन वाला जो है लॉन्ग फिन वाला जो है ये कोल्ड वाटर के अंदर रहना पसंद करता है, ठीक है। इसके फीचर्स क्या हैं तो इसका जो सर है वो थोड़ा राउंड सा देखने को मिलेगा। नॉर्मली क्या होता है यहाँ पर आप देखोगे ये जो वेल है इसका जो सर है ये ऐसा गोल सा आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, राउंड सा, ये यहाँ पर इसकी एक अलग से पहचान है। बाकी इसकी कोई चोंच वगैरह नहीं है। वैसे क्या होता है मछली की ऐसे करके चोंच देखने को मिलती है ना, लेकिन इसकी कोई भी चोंच नहीं है, सीधा मुंह इसका ऐसा गोल सा आपको नजर आएगा, समझ गए। फिर उसके बाद में यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर दोनों के यानी लॉन्ग फिन वाला और शॉर्ट फिन वाले दोनों वेल का जो हम डिफ्रेंसिएशन करें तो कोई ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन मिलेगा नहीं। दोनों ही प्रजाति के अंदर में जो मेल वाली स्पीशी है वो थोड़ी सी साइज़ में बड़ी होती है फीमेल से। पायलट वेल्स यहाँ पर ग्रुप में रहना पसंद करती हैं, कहीं पर आपको बारह से यानी कि एक दर्जन से लेकर सौ के आसपास पायलट वेल्स के अलग अलग ग्रुप्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था India Myanmar Thailand trilateral highway के बारे में। तो रिसेंटली जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर जी, इन्होंने यहाँ पर म्यांमार के साथ में डिस्कशन किया और India Myanmar Thailand trilateral highway की बात की। तो ये India Myanmar Thailand trilateral highway क्या है? ये हाईवे एक ऐसा हाईवे जो कि तीन देशों को जोड़ने का काम करेगा। जैसे हमारा मणिपुर के अंदर में जगह है मोरा, फिर उसके बाद में म्यांमार हो गया, म्यांमार हो गया, फिर उसके बाद में इधर थाईलैंड हो गया। ये तीनों देश आपस में जुड़े हुए हैं। तो हम चाहते हैं कि एक ऐसा हाईवे तैयार करना जिस हाईवे पे काम भी चल रहा है कि वो सीधा इंडिया को थाईलैंड से जोड़ सकेगा। आप अपनी कार लेकर थाईलैंड जाना चाहते हो तीसरे देश में, तो सीधा यहाँ पर आप इस तरीके से दिल्ली से गुजरते हुए मणिपुर पहुँचोगे, मणिपुर से यहाँ पर म्यांमार, म्यांमार को क्रॉस करने के बाद में थाईलैंड, समझ गए। तो यह है यहाँ पर एक टारगेट। तो एक कनेक्टिविटी को प्रमोट करने का काम करता है India Myanmar Thailand trilateral highway. तीन देशों के बीच में हाईवे, इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया है ट्राइलेटरल। ये जो हाईवे है इसका जो डिस्टेंस होगा वो लगभग 1360 किलोमीटर्स के आसपास होने वाला है। मणिपुर के मोहरे से स्टार्ट होगा, फिर म्यांमार से पास होते हुए थाईलैंड के अंदर माईसोट तक पहुंचेगा। इस पूरे प्रोजेक्ट की जो सबसे पहली बार शुरुआत है, इसका जो प्रपोजल है वो हमारे जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी, इन्होंने यहाँ पे रखा था।
और फिर उसके बाद अलग अलग मीटिंग्स हुई जहाँ पर इंडिया म्यांमार भी रेडी हो गए और उनका कहना है कि ठीक है, हम इस प्रकार का जो हाईवे है वो तैयार करेंगे। जो कंस्ट्रक्शन है यहाँ पर इस ट्राइलेटरल हाईवे का, इसकी शुरुआत 2012 में हो गई थी। आज अलग अलग फेसेस पूरे हो चुके हैं, अभी भी कुछ फेसेस इसके पूरे होने बाकी हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर आज के समय पर इसको इंप्लीमेंट करने का काम कर रही है। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी के बारे में। दोस्तों आपने देखा होगा जो नॉर्मल रोड बनती है वो डामर वगैरह से बनती है, उसमें है ना बजरी वगैरह का यूज़ किया जाता है, लेकिन जो बैलेस्ट वगैरह जिसको हम लोग बोलते हैं, यहाँ पर एक नई टेक्नोलॉजी की बात की गई थी, वो है स्टील स्लैग। अब होता क्या है कि आपने देखा होगा स्टील का प्रोडक्शन किया जाता है, तो स्टील का जब उत्पादन होता है ना तो उससे का, काफ़ी सारा जो वेस्ट है, जो कूड़ा है वो निकलता है, और वो जो कूड़ा निकलता है वो कुछ ऐसा आपको देखेगा लिक्विड फॉर्म में। तो उस कूड़े को निकालने के बाद में सीधा भर के लेकर आते हैं और बाहर की साइड में गिरा देते हैं, और जब ये सूखेगा तो इस प्रकार से छोटे छोटे कॉन्क्रीट की शेप ले लेगा, और इसी का यानी ये जो कचरा है, जो ये वेस्ट है, इस वेस्ट का हम यूज़ कर सकते हैं रोड्स के अंदर में, सड़कों के लिए। इससे बेस्ट चीज़ कुछ नहीं है। इसी वजह से यहाँ पर ये स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी आपको न्यूज़ में देखने को मिल जाती है। समझ गए? तो ये कहीं ना कहीं जो हमारा एक मिशन है ना, वेस्ट टू वेल्थ मिशन, उसको भी पूरा करता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग कबाड़ को यानी जो वेस्ट है, जो कूड़ा है, उससे हम लोग वेल्थ जनरेट करने के ऊपर काम कर रहे हैं। तो स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी क्या है, अब इसमें कोई दो राय होंगी नहीं, आप समझ गए होंगे। स्टील स्लैग बेसिकली ये रोड टेक्नोलॉजी ऐसी रोड टेक्नोलॉजी है जहाँ पर रोड बनती तो है, लेकिन जो वेस्ट जनरेट होता है स्टील के प्रोडक्शन के दौरान, उस वेस्ट से यहाँ पर रोड को बनाया जाता है। रोड और ज़्यादा मजबूत होती है, रोबस्ट होती है, ड्यूरेबल होती है, कैसा भी वेदर हो, बारिश हो, धूप हो, कैसा भी कंडीशन हो, वो रोड यहाँ पर हमेशा टिकी रहती है। एडवांटेजेस कई सारे हैं, जैसे इको फ्रेंडली है, एनवायरनमेंट को कोई नुकसान नहीं हो पा रहा है, कॉस्ट इफेक्टिव है, ड्यूरेबल है, मेंटेनेंस का कोई कॉस्ट लगेगा नहीं आगे, तो ये इसके यहाँ पर काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपको नज़र आते हैं। फिर हमने नेक्स्ट आर्टिकल में बात की थी स्टार सी इनिशिएटिव के बारे में। तो इंडिया आज के समय पर जो अपना solar technology and application resource centre initiative है, इसको एक्सपैंड करने के ऊपर फोकस कर रहा है। पैसिफिक कंट्रीज़ के अंदर को भी हम लोग यहाँ पे इसमें इंक्लूड करेंगे, तो इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो स्टार सी इनिशिएटिव क्या है, तो ये जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का मेन मकसद है सोलर पावर इकोसिस्टम को जो गरीब देश है वहाँ पे प्रमोट करना, जो सन एनर्जी है उसको प्रमोट करने के ऊपर स्पेशली मेन फोकस किया गया है। इस इनिशिएटिव को कौन चला रहा है, तो स्टार सी इनिशिएटिव को रन किया जा रहा है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। साथ ही साथ में इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है वो हमारे United Nation Industrial Development Organisation के साथ में पार्टनरशिप कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर इसको तैयार किया गया है, उसके बाद इस इनिशिएटिव को लेकर आया गया है। इस इनिशिएटिव का मेन मकसद है एक अच्छा सोलर एनर्जी का प्रोडक्शन करना इन सभी पुअर कंट्रीज़ के अंदर में, एक अच्छा नेटवर्क को जनरेट करना। जो ये प्रोजेक्ट है इसको यहाँ पे फंड दिया जा रहा है फ्रांस के माध्यम से, ये आपने ध्यान में रखना है। समझ गए? अब ये जो प्रोग्राम है इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, लोगों में अवेयरनेस फैलाना, सोलर एनर्जी की जो ताकत है उसके बारे में बताना, एक अच्छा क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर बना कर देना, उसका डेवलपमेंट करना ताकि सोलर एनर्जी का प्रॉपर यूज़ किया जा सके पुअर कंट्रीज़ में।
नाउ अब यहाँ पर ये सारा काम इंटरनेशनल सोलर अलायंस कर रहा है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है? तो बेसिकली एक ऐसा इनिशिएटिव, एक ऐसा एफर्ट जो कि भारत और फ्रांस के माध्यम से आया है। इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इंटरनेशनल सोलर अलायंस को बनाया है, जहाँ पे हमारा मेन मेन टारगेट है क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें, सोलर एनर्जी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें, हम भी करें और दुनिया भर की कंट्रीज़ भी करें। इस इंटरनेशनल सोलर जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू सॉरी इंडिया के अंदर में, इंडिया में स्पेशली कहाँ पे? गुरुग्राम में। फिर उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था वाइट सी हॉर्स के बारे में, जो दरियाई घोड़ा होता है ना, समुद्र के अंदर यहाँ पे पाया जाता है, समुद्री घोड़ा। अब साइज़ में बहुत छोटा होता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा देखने में जो शेप वगैरह है मुँह का वो घोड़े की तरह है, इस वजह से इसको हम लोग वाइट सी हॉर्स के नाम से जानते हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर वाइट सी हॉर्स न्यूज़ में था। तो वाइट सी हॉर्स कहाँ पे देखने को मिलता है? स्पेशली ऑस्ट्रेलिया के अंदर आपको ये वाइट सी हॉर्स देखने को मिलेगा। इसके अपने आप में कुछ फीचर होते हैं। क्या फीचर होते हैं? वाइट सी हॉर्स में जो मेल वाला होता है ना वो थोड़ा डिफरेंट है, फीमेल वाला अलग है। फीमेल वाला जो वाइट सी हॉर्स है थोड़ा पतला दिख रहा होगा, लेकिन मेल वाले के जो पेट है, जो इसका पाउच है, वो यहाँ पर इसमें देखने को मिलता है। तो मेल वाले के वाइट सी हॉर्स के पास में एक पाउच होता है दोस्तों, ये आपने ध्यान में रखना है। ये वाइट सी हॉर्स केवल ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। इनका जो बिहेवियर है, यानी कि आप कह सकते हो ये अगर किसी दूसरे वाइट सी हॉर्स को जन्म देते हैं तो उस रिप्रोडक्शन का तरीका बिल्कुल अलग है। वैसे क्या होता है, वैसे नॉर्मल तरीके से जो फीमेल है वो जन्म देती है, यहाँ पर मेल जन्म देता है। तो सी हॉर्स का ब्रीडिंग बिहेवियर बिल्कुल अलग है। कैसा होता है मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर देखोगे जो मेल है वो येलो कलर में दिखाया गया, फीमेल पिंक कलर में दिखाया गया है। जो वाइट सी हॉर्स है ये ये यहाँ पर मेल वाला येलो कलर में, इसके पेट पे यहाँ पे पाउच बना हुआ है, पाउच लगा हुआ है। अब होता क्या है कि जो फीमेल वाली जो white sea white sea horse है ना, फीमेल वाली, ये अपने एग्स को अपने एग्स को क्या करती है, मेल के इस पाउच के अंदर में डिपॉजिट कर देती है। और मेल के इस पाउच में जैसे ही वो अंडे डलते हैं तो उसके बाद में वो जो स्पर्म है, सी वाटर है, वो सब मिल जाता है और ये पाउच बंद हो जाता है। और इसकी वजह से वो थोड़े टाइम बाद वो अंडे फर्टिलाइज हो जाते हैं। फर्टिलाइज होने के बाद में यहाँ पे वो जो अंडे हैं वो कहीं ना कहीं नए सी हॉर्स का शेप लेना स्टार्ट कर देते हैं, बच्चों में बदलने स्टार्ट हो जाते हैं। फिर कुछ टाइम बाद यहाँ पर ये जो पाउच है, इस पाउच से यहाँ पर छोटे छोटे जो सी हॉर्स है वो वापस निकलने लगते हैं। ये बेसिकली एक ब्रीडिंग बिहेवियर है ना। उसके बाद जो वाइट सी हॉर्स का आईयूसीएन स्टेटस है वो क्या है, तो इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है, काफ़ी ज़्यादा खतरे में आज के समय पर यह प्रजाति है। फिर नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कस किया था सिम्बिडियम लेंसीफोलियम के बारे में। सिम्बिडियम लेंसीफोलियम बेसिकली एक प्रकार का ये वाला फ्लावर है, ये वाला प्लांट आपको देखने को मिलेगा। तो एक कहीं ना कहीं बहुत ही सुंदर स्पीशी है सिम्बिडियम लेंटिफोलियम। बोला जाता है कि यहाँ पर एक ऐसे पौधे की स्पीशी जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है दुनिया भर में। ये स्पीशी नेचुरली भारत में तो पाई जाती है, भारत के साथ साथ भारत में स्पेशली हिमालयाज़ में, असम में, सिक्किम में पाई जाती है। उसके अलावा नेपाल, भूटान, चाइना, ताइवान, जापान के अंदर में भी यहाँ पर ये पाई जाती है।
और ये कहीं ना कहीं 300 से लेकर 2300 मीटर की ऊंचाई पर जो ये स्पीशी है वो ग्रो करती है। नेचुरल कंडीशन में आप देखो पाओगे तो इनके स्पीशी के जो पत्ते वगैरह हैं वो काफ़ी ज़्यादा चौड़े होते हैं। ये स्पीशी काफ़ी पॉपुलर मानी जाती है। पॉपुलर क्यों मानी जाती है? क्योंकि यहाँ पर इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू निकल कर आती है। इसकी प्रॉपर्टीज़ काफ़ी अच्छी हैं, कलर काफ़ी डिफरेंट है, बहुत अच्छी खुशबू निकल कर आती है। इसका यूज़ अलग अलग जगह पे किया जाता है, आउटडोर डेकोरेशन के लिए, घर के अंदर डेकोरेशन के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो इस वजह से कमर्शियली इसको बेचा भी जाता है। तो एक नई स्पीशी डिस्कवर की गई है, इस वजह से यह न्यूज़ में थी। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था लॉजिस्टिक डेटा बैंक प्रोजेक्ट के बारे में। तो लॉजिस्टिक डेटा बैंक प्रोजेक्ट क्या होता है दोस्तों? ये प्रोजेक्ट 2016 में लॉन्च किया गया था जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई पर। इस प्रोजेक्ट का मेन मकसद है कि इंडिया का जो लॉजिस्टिक सेक्टर है उसको ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सके। देखो लॉजिस्टिक सेक्टर यानी कि हम लोग बात कर रहे हैं कि सामान का प्रोडक्शन जहाँ पे हुआ, फिर उसका ट्रांसपोर्टेशन सीधा उसके डेस्टिनेशन तक कर देना, उसके गंतव्य तक उस सामान को पहुँचा देना, ये हमारा क्या होता है लॉजिस्टिक्स। इस लॉजिस्टिक के अंदर में जो कंटेनर है इनका सबसे बड़ा यूज़ होता है। सामान जो प्रोड्यूस हो गया, अब वो दूसरे देश में भेजना है जहाज़ से, तो सीधा क्या होगा, उस सामान को पहले कंटेनर में लोड किया जाएगा, देन उसके बाद में ये कंटेनर जहाज़ के ऊपर लोड करे जाएंगे। ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट है लॉजिस्टिक डेटा बैंक प्रोजेक्ट, ये कहीं ना कहीं हमारे लॉजिस्टिक सेक्टर को ज़्यादा एफिशिएंट, ज़्यादा पावरफुल बनाने की कोशिश करता है। इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट कैसे किया जाता है, तो इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी काफ़ी सारी हैं, जैसे Delhi Mumbai industrial corridor development corporation आपको देखने को मिल जाएगा, है ना, trust and Japanese IT service major NC corporation देखने को मिल जाएगा। तो ये बॉडीज़ आपस में मिलकर इसको इंप्लीमेंट करती हैं। यहाँ पे हमारा टारगेट यह है कि जो ये कंटेनर्स हैं इनकी प्रॉपर ट्रैकिंग की जा सके, देखा जा सके कहाँ पर आज के समय पर कंटेनर्स अवेलेबल हैं। इस वजह से कंटेनर्स के ऊपर में जो आर एफ I D tag है, that is radio frequency identification tag, इसको लगाया जाएगा, जिससे पता चलेगा कंटेनर कौन सा कंटेनर कहाँ पर इस समय पर है, जिससे प्रॉपर ट्रैकिंग की जा सकेगी और कोई भी कंटेनर जो है उसका कह सकते हो कि प्रॉपर यूज़ किया जा सकता है। बाकी कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में काम करेगा, तो ministry of commerce and industry के अंदर में ये वर्क करने वाला है। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने इंद्रावती टाइगर रिजर्व के बारे में बात की थी, तो थोड़ा यहाँ पे बात करेंगे। तो इंद्रावती टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ के अंदर जो बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर आपको ये टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। इंद्रावती टाइगर रिजर्व को एक नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था 1981 में, देन उसके बाद में इसको एक टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया 1983 में प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में। उसके बाद ये मैंने आपको यहाँ पे लोकेशन दे दी है, इसको आप पढ़ सकते हो क्योंकि हम ऑलरेडी डिटेल से डिस्कशन कर चुके हैं, अभी हम केवल रिवीजन कर रहे हैं। ये आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है कि कौन कौन से एनिमल्स, कौन कौन से प्लांट्स यहाँ पे पाए जाते हैं। इंद्रावती टाइगर रिजर्व से एक नदी बहती है, इंद्रावती नदी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंद्रावती नदी के ऊपर ही यहाँ पर इस टाइगर रिजर्व का नाम इंद्रावती टाइगर रिजर्व रखा गया है। समझ गए? तो ये इंद्रावती जो नदी है ये कहीं ना कहीं गोदावरी नदी की एक ट्रिब्यूटरी है, एक सहायक नदी है। कहाँ से बहती है? Indian states of Maharashtra, Chhattisgarh, Odisha से यहाँ पर ये जो नदी है वो बहती हुई जाती है। इस प्रकार से यहाँ पर आप देख पाओगे इंद्रावती टाइगर सॉरी इंद्रावती नदी का लोकेशन। ओरिजिन की बात करेंगे तो इंद्र इंद्रावती नदी कहाँ से निकलती है? ओडिशा के कलाहांडी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। फिर उसके बाद बहती हुई यहाँ पर सीधा निकलती है। इस प्रकार से आप यहाँ पर देख पाओगे बहती हुई सीधा जाकर बे ऑफ बंगाल के अंदर में गिर जाती है।
उसके बाद लेंथ की बात करेंगे तो 535 किलोमीटर की लेंथ आपको ये देखने को मिल जाती है ओडिशा से निकल कर और बहती हुई गोदावरी को ज्वाइन करके, मतलब महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के बीच में एक डिफरेंस सॉरी एक बाउंड्री भी बना देती है ये नदी। बाउंड्री बनाते हुए सीधा यहाँ पर आप कह सकते हो आगे बढ़ जाती है। इंद्रावती नदी को कभी कभी यहाँ पर छत्तीसगढ़ के अंदर में जो बस्तर डिस्ट्रिक्ट है ना, उस बस्तर डिस्ट्रिक्ट में इंद्रावती नदी को लाइफ लाइन भी बोला जाता है कि life line of Bastar district, क्योंकि यहाँ पे जो बस्तर डिस्ट्रिक्ट पूरी तरह से ग्रीन पड़ा हुआ है, वहाँ पे जो हरियाली है उसके पीछे का रीज़न है इंद्रावती नदी। नेक्स्ट आर्टिकल में यहाँ पे डिस्कस किया था येलो सी के बारे में। तो येलो सी यहाँ पर रिसेंटली न्यूज़ में था। येलो सी कहाँ पर सिचुएटेड है? ये सिचुएटेड है बेसिकली यहाँ पर पैसिफिक ओशन के अंदर में। अगर मैं आपको यहाँ पे वर्ल्ड मैप दिखाऊँ तो ये आपको देखने को मिलेगा, ये है बराबर में चाइना, चाइना से लगकर है रशिया, रशिया के नीचे नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया के नीचे साउथ कोरिया, ठीक है। इधर आपको जापान देखने को मिलेगा, ये जापान और इधर कोरिया के बीच में आ जाता है सी ऑफ जापान। इसके नीचे अगर आप देखोगे तो ये हमारा चाइना हुआ और इधर चाइना से जस्ट नीचे नजर आएगा येलो सी। येलो सी हमारे बोहई सी को और ईस्ट चाइना सी को जोड़ता है, ये बात यहाँ पर लिखी हुई है जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। येलो सी के अंदर कई सारे छोटे छोटे आइलैंड्स भी है जिसको लेकर कई सारा जो विवाद है वो यहाँ पर रहता है। अब येलो सी कितना गहरा है ये सारी बातें आपसे नहीं पूछी जाएंगी। थोड़ा बहुत ध्यान रखना कि कुछ नदियां हैं जो कि येलो सी में गिरती हैं, जैसे येलो नदी हो गई, उसके बाद यांगसे रिवर हो गई, ये सब येलो सी में आकर डिस्चार्ज हो जाती हैं। येलो सी के अंदर छोटे छोटे डॉटेड आइलैंड्स देखने को मिलेंगे, कुछ सारे टापू देखने को मिलेंगे और उन आइलैंड में साउथ कोरिया के एक आइलैंड जिसको हम लोग जेजू आइलैंड के नाम से जानते हैं, चाइना का एक आइलैंड जिसको हम लोग शानदोंग पेनिनसुला आइलैंड के नाम से जानते हैं, साउथ कोरिया का एक आइलैंड है जिसको हम लोग गंगवा आइलैंड के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में वाटर स्पाउट्स के बारे में बात की गई थी जिसके बेसिस पर आज का थंबनेल भी लगा हुआ है। तो वाटर स्पाउट रिसेंटली यहाँ पर देखने को मिला है रशिया के अंदर में। रशिया के अंदर में जो कामा नदी है वहाँ पर यह वाटर स्पाउट नज़र आया। तो वाटर स्पाउट होता क्या है दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ये कुछ ऐसा आपको दृश्य देखने को मिलता है वाटर स्पाउट में। पानी से सीधा यहाँ पर बादल की एक कनेक्टिविटी टॉर्नेडो के माध्यम से यहाँ पर हो जाती है, इसी को हम लोग वाटर स्पाउट बोलते हैं। कुछ ऐसा सिनेरियो नजर आएगा कि भाई पानी और ऊपर बादल में के बीच में एक पाइप जुड़ चुका है, एक फनल सा जुड़ चुका है, ठीक है। अब ये बनता कैसे है थोड़ा सा यहाँ पर इसके बारे में जान लेते हैं। देखो जो वाटर टेम्परेचर है ना, वाटर टेम्परेचर जैसे अपर अपर एटीज़ पहुँचेगा। सेकेंड यहाँ पर क्या होगा कि जो गर्म हवा है, पानी का टेम्परेचर बढ़ेगा, जो गर्म हवा है वो ऊपर उठेगी, है ना। इस प्रकार से यहाँ पर जो क्लाउड्स का फॉर्मेशन करेगी। देन यहाँ पर जो वार्म एयर है वो यहाँ पर घूमना स्टार्ट करेगी। वो वार्म एयर कैसे घूमेगी, क्लॉकवाइज हो सकती है या एंटी क्लॉकवाइज हो सकती है, ठीक है। दोनों तरीके से यहाँ पर वो घूम सकती है। फिर उसके बाद में एक डार्क स्पॉट यहाँ पे नीचे बनता हुआ नजर आएगा। कहाँ पर? समुद्र के अंदर, जहाँ से ये पूरा का पूरा जो सिनेरियो है वो स्टार्ट हुआ है, वहाँ पे एक डार्क स्पॉट बनेगा इस ओशन के अंदर में। और डार्क स्पॉट बनने के बाद में आप देखोगे जो सरफेस विंड है, यहाँ पे जो हवा है वो हवा यहाँ पर सीधा एक सी स्प्रे बनाती हुई जाएगी, ये वाटर स्पाउट के नीचे का पूरा का पूरा बेस बन जाएगा। और ये वाटर स्पाउट कहीं ना कहीं यहाँ पर जो बेसिकली एक आपको स्पॉट सा नज़र आता है ना, ये कहीं ना कहीं एक कह सकते हो कि एक रीज़न हो जाता है, ठोस रीज़न कि हाँ ये वाटर स्पाउट है। तो वाटर स्पाउट यहाँ पर सी में जब बनता है, ये मैंने आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन बताया है। क्लाउड्स बनते हैं, वाटर कंडेंसेशन होगा, क्लाउड्स बनेंगे, है ना। जो ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ये सारी की सारी वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं जो कि हमारी ऊपर उठती हुई नज़र आती हैं। समझ गए? तो वाटर ड्रॉपलेट्स हमारी ऊपर उठती हुई नज़र आ रही हैं। तो वाटर स्पाउट बेसिकली टॉर्नेडो की तरह आपको नज़र आता है। टॉर्नेडो की तरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर समुद्र बादल के साथ में जुड़ रहा होता है। तो यहाँ पर ये जो है ना, इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, एक डार्क स्पॉट से शुरू होता है, पानी के सरफेस पर एक डार्क स्पॉट बन जाता है। फिर स्पाइरल पैटर्न में यहाँ पर जो पानी है वो ऊपर उठने लगता है। पानी क्या बेसिकली वो छोटी छोटी बूंदें होती हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं जो कि यहाँ पर उठने लगती हैं और सीधा यहाँ पर वो जो विंड के माध्यम से ऊपर जाकर जुड़ जाती हैं। ये वाटर स्पाउट कई सारी जगह पर देखने को मिलता है, जैसे Europe, Middle East, Australia, New Zealand, Antarctica के अंदर में। और कह सकते हो कि यहाँ पर ये कुछ ही समय तक रहता है, ज़्यादा समय तक नहीं रह पाता है। कुछ मिनटों से लेकर कुछ घंटों तक यहाँ पर इसकी अवेलेबिलिटी, इसका ड्यूरेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। साइज़ जो है, साइज़ कभी छोटा भी होता है, कभी साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी आपको देखने को मिल जाता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल में हमने ई कोली के बारे में बात की थी। तो बर्नी जो कि एक छोटा सा टाउन है यूएस स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया के अंदर में, वहाँ पर जो ई कोली नाम की बीमारी है वो फैली है, इस वजह से यह न्यूज़ में है। ई कोली की फुल फॉर्म है एशरिचा सॉरी एशरिशिया कोली। इसको हम लोग ई कोली भी बोलते हैं। एक प्रकार का बैक्टीरिया है, एक प्रकार का बैक्टीरिया जो कि ह्यूमंस और एनिमल्स के इंटेस्टाइन में, उनकी आंतों में पाया जाता है। कोली जो है एक रॉड शेप वाला बैक्टीरिया है, ये ध्यान में रखना है। ये बैक्टीरिया बिलोंग करता है एंटेरो बैक्टीरिया के ही फैमिली से। जो ई कोली के ज़्यादातर स्ट्रेन्स होते हैं वो हार्मलेस होते हैं, उनसे कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन कुछ ऐसे यहाँ पर कह सकते हो ई कोली के वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं, एक इंसान को बुरी तरह से बीमार करके उनकी जान ले सकते हैं। तो क्या ई कोली फैल सकता है? बिल्कुल, एक गंदे खाना, पानी या कांटेक्ट की वजह से ई कोली फैल सकता है, यानी एक नॉर्मल पर्सन को ई कोली है तो ये दूसरे पर्सन को फैला सकता है। कई सारे प्रकार में हमने देखा है कि ये जो ई कोली नाम का ये बैक्टीरिया है, ये डायरिया बना देता है एक इंसान के अंदर में, या निमोनिया या फिर कोई और दूसरी बीमारी भी लोगों को होने लगती है। सिम्टम्स क्या है? तो सिम्टम्स यहाँ पर डिपेंड करते हैं इसके इन्फेक्शन के ऊपर। कई बार यहाँ पे नौसिया, क्रैम्पिंग, वॉमिटिंग, बुखार, ये सब चीज़ें यहाँ पर नज़र आती हैं। ट्रीटमेंट की बात करेंगे तो ज़्यादातर ई कोली के इन्फेक्शन सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, अपने आप होकर अपने आप ख़त्म हो जाता है बिना किसी ट्रीटमेंट के। बस आपने ध्यान में जो, जो रखना होता है वो है हाइड्रेशन, प्रॉपर पानी पीते रहो, अपने बॉडी को हाइड्रेट रखे रहो, तो यहाँ पर ई कोली का इन्फेक्शन कुछ नहीं कर सकता। लेकिन कभी-कभी जो सिचुएशन है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर कठिन कह सकते हो कि जो सिचुएशन है वो यहाँ पे नज़र आती है। काफ़ी सारे केसेस ऐसे भी होते हैं जो बैक्टीरिया काफ़ी ख़तरनाक हो जाता है, जिसकी वजह से एक अच्छा अटेंशन चाहिए होता है।
फिर उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था लुडविगिया पेरुवियाना के बारे में। तो ये जो आपको फ्लावर प्लांट दिख रहा है इसी की हम बात कर रहे हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर एक इन्वेजिव प्लांट है, इन्वेजिव प्लांट जो कि आपको पता होना चाहिए, जो कि बाहर से आया हुआ है। बाहर से एक प्लांट है जो कि हम लेकर आए थे किसी और देश से, उसको हमने अपने एरिया में लगाया और वो अब खतरा साबित हो गया हमारे लोकल प्लांट्स के लिए। इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो रही है और वो लोकल प्लांट्स को मारता जा रहा है। यही सिचुएशन अभी तमिलनाडु के अंदर नज़र आई है कि ये जो लुडविगिया पेरुवियाना है, ये तमिलनाडु के अंदर जो एलिफेंट हैबिटेट है, जहाँ पर हाथी रहते हैं, घासें वगैरह अपनी खाते हैं, वहाँ पर ये प्लांट उगाया गया और इतने बड़े लेवल पर उगा कि वहाँ की घासें वगैरह सब कुछ बेकार होनी स्टार्ट हो गई हैं। एलिफेंट जो है अपना एरिया वो छोड़कर निकल रहे हैं क्योंकि खाने को कुछ नहीं है। किसकी वजह से? लुडविगिया पेरुविनिया की वजह से। तो लुडविगिया पेरुविनिया को हम लोग प्रीमोस प्रीमोस सॉरी प्रिमरोज के नाम से भी जानते हैं। ये सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका में पाया जाता है। इसका जो फ्लावर है, जो फूल है, वो आपको पेल येलोइश कलर का देखने को मिलता है, जैसा आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। ये जो प्लांट है बारह फीट की ऊंचाई तक जो ग्रो कर सकता है। ये काफ़ी तेज़ी से जो हमारे वेटलैंड्स हैं, झीलें हैं, लेक हैं, नदियाँ हैं, उनमें ग्रो करता है और बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल वीड है, यानी कि एक एरिया में अगर उगता है तो वो वहाँ के लोकल प्लांट्स को ख़त्म करके खुद अपनी जो आप कह सकते हो ग्रोथ है वो बनाए रखता है। सबसे खतरनाक चीज़ है, इसको उखाड़ पाना भी बहुत मुश्किल है और प्री मानसून का टेम्परेचर और जो मानसून की बारिश होती है वो इस प्लांट को तेज़ी से ग्रो करने में मदद करती है। तमिलनाडु के अंदर में बाईस प्रायोरिटी इन्वेजिव प्लांट्स जो खतरनाक प्लांट्स हैं उनमें कैटेगरी में ये भी आता है। ये इसलिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि कई बार इसको उखाड़ने की कोशिश की जाती है, क्योंकि आप भी सोच रहे होंगे भाई नॉर्मल है, उखाड़ दो फेंक दो ख़त्म, लेकिन उखाड़ तो देते हैं, लेकिन उखाड़ने के बाद क्या होता है, इसकी जो जड़ें हैं वो अभी भी मिट्टी में रह जाती हैं, जिसकी वजह से ये वापस से उग जाता है, वापस से तेज़ी से फैलना स्टार्ट हो जाता है। इस वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो ये खतरा साबित है। देन उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल में हमने बतगाइका क्रेटर के बारे में बात की थी। तो हाल ही में ड्रोन से एक यहाँ पर फुटेज लिया गया है, रशिया के अंदर इस प्रकार से क्रेटर बन रहा है। ये क्रेटर कोई समुद्र के अंदर चलती हुई मछली नहीं है, ध्यान रखना, ये एक गड्ढा है, ठीक है। ये गड्ढे की दीवारें आपको दिख रही होंगी, धूप इधर से पड़ रही है तो यहाँ पर ये दीवार की छाँव आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी। तो ये पूरा का पूरा एक बहुत बड़ा गड्ढा है जो कि लगातार बढ़ता हुआ चले जा रहा है। ये गड्ढा रशिया के फार ईस्ट रीजन में देखने को मिल पाएगा। बोला जा रहा है कि ये गड्ढा जो बढ़ रहा है कहीं ना कहीं ये देश को, सॉरी, ये आने वाले समय पर दुनिया को निगल सकता है। इस वजह से इसको नरक का दरवाज़ा भी बोला जा रहा है, ठीक है। अब क्या होता है ना, ये जो एरिया है, ये जो गड्ढा है, ये कहीं ना कहीं अंडर वर्ल्ड का एक गेटवे नज़र आएगा। अब ये कैसे हो रहा है, ये गड्ढा लगातार बढ़ता जा रहा है, उसके पीछे का रीज़न है। रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पर ये जो है ये एरिया एक परमाफ्रॉस्ट रीजन है। परमाफ्रॉस्ट रीजन वो होता है जो कि लंबे समय से कह सकते हो बर्फ़ में रहता है और कहीं ना कहीं काफ़ी सारे एरिया ऐसे हैं आर्कटिक रीजन में, जैसे Greenland, Alaska, Canada, Russia, Eastern Europe, जो कि लंबे समय से परमानेंटली जम चुके हैं। और जमने के बाद में सिचुएशन कुछ ऐसी दिखाई पड़ती है, ऊपर तो यहाँ पे प्रॉपर ग्राउंड है लेकिन नीचे से बर्फ़ जमी पड़ी है।
ठीक है, इसी को हम लोग परमाफ्रॉस्ट बोलते हैं। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज तेज़ी से बढ़ रहा है, गर्मी तेज़ी से इंक्रीज हो रही है, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो नीचे की बर्फ़ की परत है वो पिघल रही है, और बर्फ़ पिघलने की वजह से क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये जो गड्ढा है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है, बर्फ़ पिघलेगी और ये जो गड्ढा है वो इस प्रकार से यहाँ पर इंक्रीज होता हुआ चला जाएगा। इसी वजह से इसको हम लोग बतगाई का क्रेटर यहाँ पर बोलते हैं। क्रेटर मतलब एक बहुत बड़ा गड्ढा। ये आप देख पाओगे गड्ढे के अंदर से फोटो ली गई है, ये इसकी दीवार हो गई, तो कितना ज़्यादा, ये बहुत ही ज़्यादा ऊंचा गड्ढा है। पता है ये आप कैसे अंदाज़ा लगा सकते हो, ये मैंने जो सर्किल बनाया इस सर्किल को देखो, इस सर्किल में एक छोटा सा आदमी यहाँ पर खड़ा हुआ है, तो आप देख सकते हो ये छोटा सा आदमी है और ये गड्ढा कितना ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पे जो बर्फ़ है लगातार पिघल रही है, ये गड्ढा फैलता चले जा रहा है धीरे धीरे। ऐसी इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है। इन्फॉर्मेशन ये भी निकल कर आई है कि पिछले कुछ सालों के अंदर में 66 फीट से ये जो गड्ढे की गहराई है ये 98 फीट हो चुकी है। समझ गए। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल में हमने काम रैन बे के बारे में बात की थी। तो रिसेंटली यहाँ पर ये बे न्यूज़ में था। ये बे कहाँ पर है? वियतनाम में। ठीक है, बे क्या होता है दोस्तों, पहले ये वाला एक फ़ोटो देखो, कौन सा, ये वाला। समुद्र के अंदर में एक प्रकार का किनारे एक हिस्सा देखने को मिलता है, वो ऐसा सी में जो शेप में होगा वो यहाँ पर बे होगा, जो कि हमारे एक छोटे से एरिया को पूरे समुद्र के साथ में जोड़ रहा होगा। इसको हम लोग नेचुरल हार्बर भी बोल सकते हैं, नेचुरल पोर्ट भी बोल सकते हैं। एक ऐसा बंदरगाह जहाँ पे जो जो जहाज़ है वो सीधा एंड तक आ सकता है। ठीक है, एंड तक आने के बाद में साथ ही साथ में आप यहाँ पर दो सिक्योरिटी रख के इस एरिया को पूरी तरह से सुरक्षित कर सकते हो, प्रोटेक्शन दे सकते हो। तो नेचुरल कुदरती कुदरत तौर पर यहाँ पर ये कह सकते हो कि हमें प्राप्त होते हैं इस प्रकार के जो नेचुरल हार्बर होते हैं वो। तो जो इस प्रकार का कैमरेन बे है ये वियतनाम के अंदर है। रिसेंटली यहाँ पर न्यूज़ में आया है क्योंकि वियतनाम को आपको पता होगा भारत ने इंडियन नेवल शिप जो किरपान है ये हैंडओवर किया है, गिफ्ट दिया है अपनी प्रोटेक्शन के लिए। ठीक है, तो ये जो बे है ये लगभग एक फीट डीप आपको देखने को मिल जाता है। एक नेचुरल हार्बर है, नेचुरल बंदरगाह का काम करता है जैसे मैंने आपको बताया है ना। यहाँ पर कई सारी जो फैसिलिटीज़ है इस पोर्ट पर वो आपको देखने को मिल जाती हैं। उसके अलावा जैसे मैंने अभी आपको लोकेशन दिखाया है तो वियतनाम कहाँ पर है दोस्तों, ये आप देख पाओगे मैप, यह है इंडिया और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया से ऊपर यहाँ पर जस्ट ये वियतनाम नजर आएगा। वियतनाम को जूम करके देखोगे तो जस्ट किनारे यहाँ पर ये कैम रैन बे नज़र आएगा। ठीक है, ये वियतनाम हो गया, वियतनाम के पीछे कैम्बोडिया, कैम्बोडिया के पीछे आपको थाईलैंड भी नज़र आएगा। समझ गए, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में क्योंकि अभी यहाँ पर वियतनाम को भारत ने क्या किया है, INS Kirpan, Indian naval ship Kirpan gift की है। तो थोड़ा सा इंडियन नेवल शिप के बारे में बात करते हैं। ये हमारे द्वारा खुद के द्वारा बनाया हुआ कॉर्वेट है। कॉर्वेट बेसिकली छोटे साइज़ का लड़ाकू जहाज़ होता है। ठीक है, वो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा जिसमें कई सारे जो हथियार हैं वो लगे हुए होते हैं। दुश्मन का कोई भी यहाँ पर टारगेट होगा, दुश्मन को हम आराम से टारगेट बना सकते हैं इस जहाज़ के माध्यम से। तो ये जो आईएनएस किरपान है ये खुकरी क्लास मिसाइल का कॉर्वेट है। खुकरी क्लास मिसाइल का यहाँ पर पूरा जहाज़ है जिसको इंडियन नेवी में लाया गया था 12 जनवरी 1991 में।
इसके फीचर्स की बात करेंगे तो इसका जो वेट है लगभग 1400 टन्स के आसपास का देखने को मिलेगा। स्पीड 25 नॉट से ज़्यादा है। कई सारे हथियार इसके ऊपर लगाए गए हैं। मीडियम रेंज गन, 30 एम एम का क्लोज रेंज गन्स लगा, क्लोज रेंज गन लगा रखा है। उसके अलावा यहाँ पे कोस्टल ऑफशोर पेट्रोलिंग के लिए इसको यूज़ किया जा सकता है। सीधा सीधा यहाँ पर जो हमारे कोस्टल एरियाज़ होते हैं, तट वाले रीजन होते हैं, वहाँ पे दस्तक मारने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। या कहीं पर कोई डिज़ास्टर आता है, है ना, कोई यहाँ पर कह सकते हो कि कोई भी डिज़ास्टर आ जाता है तो उस डिज़ास्टर के अंदर में लोगों को बचाने के लिए, रेस्क्यू ऑपरेशन चलाने के लिए भी यहाँ पे इस जहाज़ का यूज़ किया जा सकता है। या फिर जो पायरेट्स होते हैं, समुद्री लुटेरे होते हैं, उनके खिलाफ भी यहाँ पर ये जो जहाज़ है इसका यूज़ किया जा सकता है, दैट इज़ INS Kirpan. तो रिसेंटली यहाँ पर वियतनाम को दिया गया अपने कैमरेन बे प्रोटेक्शन के लिए। तो आपको दोस्तों ध्यान रखना है कैमरेन बे कहाँ पर है, वियतनाम में है। दूसरा INS कृपान क्या है, ये हमने रिसेंटली वियतनाम को दिया है। तो INS कृपान एक कॉर्वेट है, कॉर्वेट यानी कि छोटे साइज़ के लड़ाकू जहाज़। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपने लेक्चर को समाप्त करेंगे, क्योंकि उसके बाद फिर हम लोगों ने अपना सैटरडे का वीडियो डिस्कस किया है, कल का ही वीडियो है, आप जाकर कल वाले वीडियो को एक बार देख सकते हो। कल वाले वीडियो को, कल वाला वीडियो की इतनी कोई खास रिवीजन की आवश्यकता नहीं है, होगी भी तो वो यहाँ पे वो नेक्स्ट वीक हम लोग करेंगे। तो मैक्सिमम आर्टिकल्स का रिवीजन आज हम लोगों ने अपने इस वीडियो के अंदर में किया। ये कल वाला वीडियो है, ठीक है, कल वाले वीडियो में मैंने ये सारी चीज़ें डिस्कस की हैं, कारगिल वॉल वगैरह, तो आप उसको एक बार देख सकते हो, वहाँ से भी आपका रिविजन हो जाएगा, ठीक है। तो अगर नहीं कर पाओगे तो टेंशन मत लेना, नेक्स्ट जो हमारा रिविजन होगा, हमारा वीकली जो होगा, वहाँ पर हम लोग इसको कवर कर लेंगे। नाउ इसके साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।